Let let का हिंदी मीनिंग क्या होता है? Let का हिंदी मीनिंग होता है किसी को कोई काम करने देना। Let के फॉर्म्स भी होते हैं। Let का first form let, second form let, third form let, fourth form letting and fifth form lets. Lets का जनरली हिंदी मीनिंग किसी को कोई काम करने देना, लेकिन Let के साथ कोई मॉडल वर्ब या हेल्पिंग वर्ब का Use कर देते हैं तो उसका क्या हिंदी मीनिंग हो जाता है, उसको कैसे सिचुएशन में ऐड किया जाता है, वो सारे इस वीडियो में आपको कवर करवाने वाली हूँ। Let के ऑलमोस्ट सारे यूजेस को मैं इस वीडियो में आपको क्लियर करवा दूंगी, तो वीडियो में आपको एंड तक बने रहना है। सबसे पहले हमारा Let का Use होता है काम करने देता है। Let का हिंदी मीनिंग होता है काम करने देता है या काम करने दो। अगर आपको हिंदी वाले सेंटेंस में काम करने देता है या काम करने देते हैं ऐसे सेंटेंस आएंगे तो आपको कौन सा हेल्पिंग वर्ब का Use करना होगा? Subject, then helping verb, then let, then me, us, him, her. ये हमारा ऑब्जेक्टिव केस होता है। ऑब्जेक्टिव केस आई का मी, वी का अस, ये सारा हमारा ऑब्जेक्टिव केस होता है। एंड द लास्ट आपको वर्ब का Use करना होता है। अगर आपके हिंदी वाले सेंटेंस में करने दो वाला सेंस आए तो आपको Let का Use स्टार्टिंग में करना है, then objective case me, us, her जो भी हो, उसके बाद आपको जो भी वर्ब रहेगा वो आपको ऐड करना है। जैसे अगर आपके हिंदी वाले सेंटेंस मम्मी मुझे खेलने देती है, काम को करने देती है ना, मुझे खेलने का काम करने देती है, तो हम सबसे पहले सब्जेक्ट लगाएंगे। सब्जेक्ट कौन है हमारा? मम्मी। उसके बाद हमें हेल्पिंग वर्ब Use करना है, लेकिन यहाँ पर देखिए करने देती है, ये हमारा कौन सा Tense है? Tense आपको पहचानना होगा। अगर आप Tense की नॉलेज है आपको तो आप कोई भी सेंटेंस को आसानी से आप कोई भी सेंटेंस को आसानी से फ्रेम कर सकते हैं। तो करने देता है, ये हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस है और प्रेजेंट इंडेफिनिट के बाद सब्जेक्ट के बाद डायरेक्ट वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगता है। तो यहाँ पे हमारा हेल्पिंग वर्ब नहीं होता है प्रेजेंट इंडेफिनिट में, इसलिए हम डायरेक्ट वर्ब का Use करेंगे Let का। और मम्मी हमारा थर्ड पर्सन सिंगुलर है, इसलिए Let का लेट्स कर देंगे, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म लगा देंगे। मम्मी लेट्स, उसके बाद किसे खेलने देती है? मुझे खेलने देती है। मी क्या करने देती है? खेलने देती है, यानी कि play. Mummy lets me play, mummy मुझे खेलने देती है। वह मुझे जाने देता है, काम को करने देता है, जाने का काम करने देता है, तो वो कौन हो गया? ही। और ही हमारा थर्ड पर्सन सिंगुलर है, इसलिए lets me go. He lets me go, वो मुझे जाने देता है। पापा मुझे बोलने देते हैं, पापा लेट्स मी स्पीक, यहाँ पर गो नहीं होगा, स्पीक होता है, क्योंकि बोलने का फर्स्ट फॉर्म क्या होता है हमारा? स्पीक होता है। पापा मुझे बोलने देते हैं, पापा लेट्स मी स्पीक। मुझे देखने दो, कोई काम को करने देने की बात करें ना, मुझे खेलने दो, मुझे देखने दो, मुझे वहां जाने दो, तो कोई काम करने दो। तो इसके लिए हमें सबसे पहले Let का Use करना है, तो Let का Use किए। Then हमें ऑब्जेक्टिव केस लगाना है, किसे देखने दे रहे हैं? मुझे देखने दे रहे हैं ना, मुझे का बात किया जा रहा है, इसीलिए मी क्या करने दो? देखने दो। सी, Let me सी, मुझे देखने दो। Let me सी, मुझे जाने दो। Let me go.
मुझे जाने दो, let me go. उसे काम करने दो, let him study. उसे काम करने दो, let him study. अब इसी तरह के एक सेंटेंस आप लोगों के लिए है, मुझे बात करने दो। अब इसमें काम करने देता है ऐसा सेंस आ रहा है या करने दो ऐसा सेंस आ रहा है, आपको पहचानना है और इसका यूज करना, ये स्ट्रक्चर को फॉलो करना है, ये ये स्ट्रक्चर को फॉलो करना है, ये आपको पहचानना है और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। तो चलिए इसी के साथ हम लेट के और भी यूजेस को कवर करते हैं। नेक्स्ट लेट के यूजेस है will have to. Will have to का हिंदी मीनिंग क्या होता है? काम करना पड़ेगा। Will have to का मतलब होता है काम करना पड़ेगा, लेकिन अगर हम उसमें लेट का यूज कर देते हैं तो उसका हिंदी मीनिंग हो जाता है काम करने देना पड़ेगा। किसी को कोई काम करने देना पड़ेगा, जैसे मुझे उसे खेलने देना पड़ेगा, मुझे उसे पढ़ने देना पड़ेगा, मुझे उसका होमवर्क बनाने देना पड़ेगा। तो ऐसे कोई काम करने देना पड़ेगा, ऐसे वाले सेंस में आपको will have to के साथ लेट का यूज करना है। सबसे पहले मुझे उसे खेलने देना पड़ेगा, मुझे उसे खेलने देना पड़ेगा। आई सबसे पहले subject, then helping verb will have to है हमारा, then let का यूज कर दिए, उसके बाद him objective case, then verb play. I will have to let him play, मुझे उसे खेलने देना पड़ेगा। I will have to let him play. उसे मुझे खाने देना पड़ेगा, उसे मुझे खाने देना पड़ेगा। He will have to let me, he will have to let me, उसे मुझे खाने देना पड़ेगा। मुझे उसे बोलने देना पड़ेगा, मैं बोलूं चाहे नहीं लेकिन मुझे उसे बोलने देना पड़ेगा। I will have to let him speak, I will have to let him speak, मुझे उसे बोलने देना पड़ेगा। हमें उनको जाने देना पड़ेगा। We will have to let them go, we will have to let them go, मुझे हमें उनको जाने देना पड़ेगा। तो कोई काम करना पड़ेगा उसके लिए हमें will have to का यूज करते हैं, लेकिन कोई काम करने देना पड़ेगा ऐसे वाले सेंस आए तो उसमें will have to के बाद आपको लेट का यूज करना है। एक सेंटेंस आप लोगों के लिए, मुझे आपको टीवी देखने देना पड़ेगा। इसका आंसर आप जरूर कमेंट बॉक्स में करें ताकि आपको ये पता चल पाए कि आप जो सीख रहे हैं वो सही सीख रहे हैं या नहीं। चलिए नेक्स्ट यूजेस है हमारे शुड। शुड का हिंदी मीनिंग क्या होता है? चाहिए। किसी को एडवाइस देते हैं या सजेशन देते हैं तो हम बोलते हैं ना तुम्हें ये करना चाहिए, तुम्हें वो करना चाहिए, तुम्हें खाना खाना चाहिए, तुम्हें समय पे होमवर्क बनाना चाहिए। तो किसी को एडवाइस या सजेशन देने के लिए हम शुड का यूज करते हैं, लेकिन उसमें जब लेट का यूज हो जाता है तो काम करने देना चाहिए, किसी को कोई काम करने देना चाहिए, एडवाइस दे रहा है, इसमें भी आप एडवाइस दे रहे हैं, लेकिन देना, कोई काम करने देना चाहिए ऐसे वाले एडवाइस दे रहा है कि राम को होमवर्क बनाने देना चाहिए, आ, उसे खाना बनाने देना चाहिए, ऐसे वाले सेंस में आपको शुड, शुड के साथ लेट का यूज करना है। आपको उसे खेलने देना चाहिए, you should let him play, you should let him play. सबसे पहले आपको सब्जेक्ट यूज करना है, देन आपको शुड का यूज करना है, देन आपको लेट का यूज करना है, him play, you should let him play, आपको उसे खेलने देना पड़ेगा। उसे इसे सोने देना चाहिए, he should let him sleep, he should let him sleep, उसे इसे सोने देना चाहिए। उसे मुझे पढ़ने देना चाहिए, वो मुझे पढ़ने नहीं देता लेकिन उसे मुझे पढ़ने देना चाहिए। She should let him study, she should let him study.
मम्मी को रिया को जाने देना चाहिए। Mummy should let Riya go. Mummy should let Riya go. Mummy को रिया को जाने देना चाहिए। तो कोई काम करने देना चाहिए, आपके सेंटेंस में एडवाइस आ रहा है और कोई काम उसे करने देना चाहिए आ रहा है तो उसमें आपको शुड के साथ Let का Use करना है। हमारा यहाँ पे जो भी वर्ब में चेंज होगा वो Let में होगा, आप ये वाले वर्ब को Use नहीं कर सकते। Let हमारा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है और ये जो प्ले है ना ये हमारा सेकेंडरी वर्ब है। तो आपका जो भी चेंज होगा सब्जेक्ट Tense के अकॉर्डिंग जो भी चेंज होगा Let में चेंज होगा, प्ले में चेंज नहीं होगा। जब भी Let का Use करें तो ये वाले, ये बात को आप ध्यान में रखिए। एक सेंटेंस आप लोगों के लिए, रोहन को उसको पूछने देना चाहिए। रोहन को उसको पूछने देना चाहिए, इसका, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। नेक्स्ट है did not. Did not का मतलब होता है कोई काम नहीं किया। Did not का मतलब काम नहीं किया, लेकिन Let का Use कर दिए तो बोलेंगे काम करने नहीं दिया, किसी को कोई काम करने नहीं दिया। पापा ने मुझे जाने नहीं दिया। Papa did not let me go. Papa did not let me go. पापा ने मुझे जाने दिया। Did not का Use हम करते हैं पास्ट इंडेफिनिट के नेगेटिव सेंटेंस में और इंट्रोगेटिव सेंटेंस में कि कोई काम नहीं करने दिया। पापा ने मुझे जाने नहीं दिया। Papa did not let me go. उसने मुझे बात नहीं करने दिया। He did not let me talk. He did not let me talk. उसने मुझे बात करने नहीं दिया। उसने मुझे बोलने नहीं दिया। उसने मुझे बोलने, वो खुद बोलता रहा लेकिन उसे मुझे बोलने नहीं दिया। He didn't let me speak. He didn't let me speak. Rahul ने उसे खेलने नहीं दिया। Rahul didn't let him play. Rahul didn't let him play. Rahul ने उसे खेलने नहीं दिया। एक सेंटेंस आप लोगों के लिए, आपने मुझे खाने नहीं दिया। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। अभी हम लोगों ने did not का Use किया Let के साथ, वो हमारा पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस था। अब Use करेंगे डजंट या फिर डोंट का Use Let के साथ प्रेजेंट इंडेफिनिट वाले सेंटेंस के नेगेटिव में। काम करने नहीं देता है, ऐसे डजंट और डोंट का Use हम करते हैं है ती है के लिए, लेकिन Let का Use कर देंगे तो बोलेंगे काम करने नहीं देता है। पापा मुझे जाने नहीं देते हैं। पापा मुझे जाने नहीं देते। Papa doesn't let me go. Third person singular के साथ आपको डजंट का Use करना है, अदर सब्जेक्ट के साथ आपको डू का Use करना है। तो पापा हमारा थर्ड पर्सन सिंगुलर है, इसलिए पापा के साथ डजंट का Use हुआ है। Papa doesn't let me go. वे मुझे बात नहीं करने देते हैं। वे क्या हो गए? वे के लिए दे, दे हमारा दे, दे के साथ हम डू का Use करेंगे, बोलेंगे they don't let me talk. They don't let me talk. वह मुझे जाने नहीं देता है। He doesn't let me go. He doesn't let me go. वो मुझे जाने नहीं देता है। आप मुझे देखने नहीं देते हो। You don't let me watch. You don't let me watch. आप मुझे देखने नहीं देते हो। तो कोई काम नहीं करने देते हो, ऐसे वाले सेंस में आपको डोंट या डजंट का Use करना है Let के साथ। आप मुझे खाने नहीं, यहाँ पर होगा देते हो। आपने, आप मुझे खाने नहीं देते हो, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। नेक्स्ट हमारा है इज एम आर के साथ लेटिंग का Use. अब आप बोलेंगे अभी तो हम लोगों ने Let का Use देखा, अब लेटिंग कैसे हो गया? तो गाइस दे रहा है, कोई काम कंटिन्यू चलता है तो हम क्या लगाते हैं? Is M R के साथ तो वर्ब में I N G लगाते हैं और हमारा लेट क्या है? वर्ब है। तो लेट के साथ अगर हम I N G लगा देते हैं तो ये हमारा क्या हो जाता है? लेटिंग हो जाता है, जो कि हम यूज करने वाले हैं पूरे सेंटेंस में। आप मुझे खाने दे रहे हो, खाने का काम कंटिन्यू करने दे रहे हो, तो हम बोलेंगे you are letting me eat. You are letting me eat. मैंने आपको बताया था ना, ईट में कोई चेंज नहीं होगा, जो चेंज होगा लेट में चेंज होगा। You are letting me eat. पापा मुझे खेलने दे रहे हैं, पापा is letting me play. पापा is letting me play, पापा मुझे खेलने दे रहे हैं। वह इसे नाचने दे रहे हैं, he is letting her dance. वह इसे नाचने दे रहे हैं। मैं उसे जाने दे रहा हूँ, I am letting her go. I am letting her go, मैं उसे जाने दे रहा हूँ। अब कोई काम करने दे रहा हूँ प्रेजेंट में, उसमें is M R के साथ आपको लेटिंग का यूज करना है। वह मुझे पढ़ने दे रहा है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। तो यहाँ तो हम प्रेजेंट की बात की तो is M R के साथ लेटिंग का यूज किया। अगर हम पास्ट में बात करते तो हमें is M R की जगह हमें वॉज या फिर वर का यूज करना पड़ता और प्लस I N G लगाना पड़ता है। जैसे आप मुझे खाने दे रहे हो, ये हमारा प्रेजेंट है, लेकिन अगर हम पास्ट में बनाते कि आप मुझे खाने दे रहे थे तो हम बोलते you were letting me eat, you were letting me eat. पापा मुझे देखने दे रहे थे, पापा वॉज लेटिंग मी प्ले। वह इसे नाचने दे रहे थे, he was letting her dance. मैं उसे जाने दे रहा था, I was letting her go. तो इस तरह से आप वॉज वर का यूज पास्ट के लिए कर सकते हैं लेटिंग के साथ। हैजंट और हैवेंट का यूज लेट के साथ। हैजंट या हैवेंट का यूज लेट के साथ करेंगे, काम करने नहीं दिया है, कोई किसी को काम करने नहीं दिया है, उस, उसका यूज हम हैजंट या हैवेंट के साथ लेट का यूज करेंगे। मम्मी ने मुझे खेलने नहीं दिया है। पापा घर आए, पापा ने पूछा कि बेटा तुमने खेला, तो मैंने बोला मम्मी ने मुझे खेलने नहीं दिया है। तो मैं बोलूंगी mom hasn't let me play. Mom hasn't let me play. यहाँ हैज और नॉट का कॉन्ट्रैक्शन हैजंट है। Mom hasn't let me play. मैंने उसे बोलने नहीं दिया, I haven't let him speak. I haven't let him speak. मैंने, मैंने उसे बोलने नहीं दिया। उसने इसे सोने नहीं दिया, he hasn't let him sleep. He hasn't let him sleep. उसने इसे सोने नहीं दिया। उसने मुझे पढ़ने नहीं दिया, he hasn't let me study. He hasn't let me study. उसने मुझे पढ़ने नहीं दिया। एक सेंटेंस आप लोगों के लिए है, वह मुझे लिखने नहीं दिया है। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। नेक्स्ट है वॉन्ट। वॉन्ट के साथ लेट का यूज। वॉन्ट है विल और नॉट का कॉन्ट्रैक्शन हमारा क्या है, वॉन्ट है। काम करने नहीं देगा, कोई किसी को काम करने नहीं देगा फ्यूचर में। वह मुझे बोलने नहीं देगा, आने वाले समय में वह मुझे बोलने नहीं देगा। He won't let me speak. He won't let me speak. आप यहाँ पर will not का भी यूज कर सकते हैं, he will not let me speak. आप मुझे पढ़ने नहीं दोगे, you won't let me study. You won't let me study. आप मुझे पढ़ने नहीं दोगे। पापा इसे नाचने नहीं देंगे, पापा won't let her dance. पापा वॉन्ट let her dance. मैं उसे जाने नहीं दूंगा, I won't let her go.
I won't let her go, मैं उसे जाने नहीं दूंगा। तो विल और नॉट का कॉन्ट्रैक्शन वॉन्ट हो जाता है। वॉन्ट के साथ अगर let का यूज करते हैं तो हमारा हिंदी मीनिंग हो जाता है कोई काम करने नहीं देगा। एक सेंटेंस आप लोगों के लिए, वह मुझे लिखने नहीं देगा। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। नेक्स्ट है हैज और have to के साथ let. या अभी हम लोगों ने हैजंट और हैवेंट के साथ let का यूज देखा था, लेकिन अब हम देखेंगे हैज टू और have to के साथ let का यूज। काम करने देना है, किसी को कोई काम करने देना। हैव और हैज टू का मतलब करने देना है। मुझे वहां जाना है, मुझे खाना है, मुझे वो पीना है, ऐसे वाले सेंटेंस पे हम हैज और have to का यूज करते हैं। लेकिन कोई काम करने देना है, ऐसे वाले सेंस में आपको हैज टू have to के साथ let का भी यूज करना है। उसे मुझे जाने देना है, she has to let me go, she has to let me go. पापा को मुझे खेलने देना है, पापा has to let me play, पापा has to let me play. मुझे उसे बोलने देना है, I have to let him speak, I have to let him speak. हमने उनको जाने देना है, we have to let them go, we have to let them go. एक सेंटेंस आप लोगों के लिए है, आपको उसे सोने देना है। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। कोई काम करने देना है उसके लिए have to या फिर हैज टू के साथ आपको let का यूज करना है। अब चलिए हम कुछ प्रैक्टिस कर लेते हैं। इतने सारे हम लोगों ने let का यूजेस देखा, अब चलिए हम प्रैक्टिस करते हैं। सबसे पहला हमारा सेंटेंस है उसे आपको पूछने देना चाहिए। यहाँ पर चाहिए की बात कर दी यानी कि शुड का यूज होगा, और पूछने देना चाहिए यानी कि शुड let का यूज होगा। तो हम बोलेंगे he should let you ask, he should let you ask, उसे आपको पूछने देना है। वह मुझे पूछने नहीं देता, देता ता तेती यानी कि डज नॉट के साथ आपको let का यूज करना है। He does not let me speak, या फिर आप डजेंट का भी बोल सकते हैं, डज नॉट का कॉन्ट्रैक्शन डजेंट भी हो जाता है। He doesn't let me speak. उसने मुझे जाने नहीं दिया, कोई काम करने नहीं दिया पास्ट में, तो did not का यूज होगा। तो हम बोलेंगे he did not let me go, he did not let me go, या फिर आप कॉन्ट्रैक्शन का यूज करके बोल सकते हैं he didn't let me go, he didn't let me go. मैं उसे देखने नहीं दूंगा, फ्यूचर में मैं उसे देखने नहीं दूंगा, तो बोलेंगे I will not let him watch, I will not let him watch. या फिर will not की जगह वॉन्ट का भी यूज कर सकते हैं ना, हम बोल सकते हैं I won't let him watch. वह मुझे देखने देती है, कोई काम करने देती है, तो सब्जेक्ट के बाद आपको लेट्स का यूज करना है क्योंकि सब्जेक्ट आपका थर्ड पर्सन सिंगुलर है। तो बोलेंगे ही लेट्स मी वॉच, वह मुझे देखने देती है, सी लेट्स मी वॉच. वह मुझे जाने देता है, ही हमारा थर्ड पर्सन सिंगुलर है तो लेट्स का यूज होगा। बोलेंगे he lets me go, he lets me go, वो मुझे जाने देता है। उसे पढ़ने दो, स्टार्टिंग में हमने एक देखा था ना, करने मुझे कर, पढ़ने दो, मुझे खेलने दो, मुझे जाने दो, जिसमें let का यूज आपको स्टार्टिंग में करना है, देन आपको ऑब्जेक्टिव केस का यूज करना है, उसके बाद आपको जो भी बच गया उसका यूज करना है। तो यहाँ पर है मुझे उसे पढ़ने दो, तो बोलेंगे let him study, let him study. उसे सच देखने दो, Let them see the truth, let them see the truth. एक सेंटेंस आप लोगों के लिए है, हमको खरीदने दो। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। तो गाइज वीडियो कैसी लगी, वीडियो को कमेंट बताना बिल्कुल भी ना भूले। अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग।